और मेरी ये जो यात्रा है ये बालोतरा से स्टार्ट होगी, जहाँ पे मैं रहता हूँ, जहाँ मेरा घर है। ये यात्रा करीबन करीबन सात से साढ़े सात हज़ार किलोमीटर की होगी, जो आ, कि पहले राजस्थान में होगी, उसके बाद ये गुजरात गुजरात के बाद में ये जाएगी आ, शायद तक महाराष्ट्र जा सकती है। महाराष्ट्र से होके फिर उज्जैन, सॉरी एमपी, जहाँ उज्जैन है, उज्जैन में महाकालेश्वर और ओमकारेश्वर, तो ये भी एक जगह है, अपने ज्योतिर्लिंग है। और फिर उसके बाद उत्तराखंड एक बार फिर से केदारनाथ जाके आऊँगा मैं आऊँगा मैं। और फिर उसके बाद नेपाल और नेपाल से चाइना। और वो यात्रा आई मीन सॉरी वो अगर रास्ता खुल जाता है उत्तराखंड वाला, जैसे कि सरकार बता रही है कि अब आपको नेपाल होके नहीं जाना पड़ेगा, अब आपको सीधा सीधा उत्तराखंड से भी आप जा सकते हो। अरे एक वीडियो मारे भी ले लीजिए, मारे वास्ते भी। और तो इस यात्रा के बीच में नेपाल पहुंचना, I mean sorry Kailash Mansarowar पहुंचने से पहले मैं चाहता हूं कि मैं पाँच से छः ज्योतिर्लिंग करके फिर मैं Kailash Mansarowar देखूं। आ, मैंने अभी तक सिर्फ दो या तीन ही ज्योतिर्लिंग किए हैं। और इस यात्रा इस यात्रा में जो आ, मैं ज्योतिर्लिंग करने वाला हूँ उनमें से सबसे पहला ज्योतिर्लिंग आएगा अपना गुजरात में सोमनाथ, फिर उसके बाद एमपी में दो है, ओमकारेश्वर और महाकालेश्वर, जो कि उज्जैन और उज्जैन के पास एक गांव है, गांव का नाम मुझे पता नहीं है वहाँ पे। तो ये हो गया तीन ज्योतिर्लिंग। चौथा ज्योतिर्लिंग जो मैं पहले ही केदारनाथ की पैदल यात्रा कर चुका हूँ, उत्तराखंड केदारनाथ चौथा ज्योतिर्लिंग। और पांचवा हो गया नेपाल पशुपतिनाथ, पशुपतिनाथ मंदिर जो कि इंडिया के टॉप ज्योतिर्लिंग पे है और सबसे ऊपर है ज्योतिर्लिंग, वो हाईएस्ट पॉइंट पे है। ये पाँच से छः ज्योतिर्लिंग करके मैं Kailash Mansarowar के दर्शन करना चाहता हूँ। और अभी हाँ, अभी मेन क्वेश्चन आता है कि प्रिंस भाई आप ये यात्रा करना क्यों चाहते हो या फिर आप ये करते क्यों हो, राइट? पूछते हैं ना भाई रंजीत ये चीज़ लोग मुझे हैं पूछते हैं, और लोगों के माइंड में आता भी तो होगा ना कि यात्रा कर क्यों रहा है। कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि मैं फेम कमाने के लिए कर रहा हूँ, कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि पैसा कमाने के लिए कर रहा हूँ। तो भाई ऐसा है, पैसा कमाने के लिए करना पड़ता है बिजनेस, और फेम कमाने के लिए करना पड़ता है वो लड़कियों वाला डांस। मेरा डांस नहीं, वो लड़कियों वाला डांस और रील पे चल रहा होता है, उससे लोग फेमस होते हैं। हम जो एक्चुअल डांस करते हैं, जिस डांस की एक फॉर्म होती है, कंटेम्प्रेरी हो गया, लिरिकल हिप हॉप हो गया, जैज़ हो गया, फंक हो गया, क्रम्प हो गया, उस डांस से फेमस होता है भाई। आ, ऐसे रील वाले डांस से मैं फेमस नहीं होना चाहता।
और कुछ लोग बोल रहे हैं इस यात्रा से मैं फेमस होना चाहता हूँ। अगर तुम लोगों को लगता है तो वो भी ठीक, वो वीडियो में पहले भी बोल चुका हूँ मैं। तो मैं अभी आपको बताता हूँ मेरी साइड से, मेरे जो मन में जो चीज़ चल रही है कि यात्रा मैं क्यों करना चाहता हूँ। देखो आज के टाइम में कलयुग चल रहा है, बहुत से लोग गंदे काम कर रहे हैं और वो ऐसे ही फेमस हो जाते हैं। और मुझे इस यात्रा से फेमस होना तो नहीं है, इतना मैं कह सकता हूँ कि इस यात्रा के लिए मैं यात्रा कर रहा हूँ और मुझे फेमस होने के लिए तो नहीं कर रहा, और ना ही मैं पैसे कमाने के लिए कर रहा हूँ। मैं जो ये यात्रा कर रहा हूँ वो अपने धर्म के लिए कर रहा हूँ, एक सनातन धर्म के लिए कर रहा हूँ। और जाति से तुम्हारा भाई ब्राह्मण है, तो ये मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं अपने धर्म, अपने सनातन धर्म का प्रचार करूँ। यार जब लोग आ, सरकार जब चुनाव लड़ रही होती है तब वो अपना प्रचार कर सकती है, तो सनातन मेरा धर्म है, बहुत टाइम से चलता हुआ आ रहा है, आ, चार युग से चलता हुआ आ रहा है सनातन धर्म। तो अगर उसका मैं प्रचार नहीं कर सकता तो मेरा इस धरती पे आने का क्या ही मतलब रह गया। प्रचार मैं बिल्कुल करूँगा और प्रचार अब करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आज के ये छोटे मोटे जो बच्चे हैं, आ, मैं किसी धर्म का नाम नहीं लूँगा कि सिर्फ एक ही धर्म ऐसा है कि जो हमारे धर्म को नीचा दिखाकर वो अपने धर्म को बढ़ावा देते हैं। तुम बढ़ावा दो अपने धर्म को, कोई दिक्कत नहीं है मुझे उससे, लेकिन हम अपने धर्म के लिए नीचा तो कतई नहीं सुन सकते भाई, बिल्कुल भी नहीं सुन सकते। रंजीत तू सुन सकता है क्या अपने धर्म के बारे में? कि जब यार हमारे धर्म के बारे में इतने लोग सवाल उठाते हैं, तब ये सारे इन्फ्लुएंसर, ये गवर्नमेंट, ये सारे स्टार्स, ये पूरी जनता, नहीं जनता तो आगे रहती है, लेकिन ये जो बड़ी बड़ी चीज़ें हैं जो फेमस है पहले से, पहले से फेमस है, वो अपने धर्म के लिए आगे नहीं आता। और आप बोल रहे हो कि मैं इस यात्रा के लिए फेमस होने के लिए कर रहा हूँ, तो अगर भाई इस यात्रा करते करते अपने सनातन धर्म को प्रचार करते करते फेमस हो भी जाता हूँ, तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी गर्व की बात होगी। सीरियसली मैं अपने धर्म का प्रचार करने जाता हूँ, जो मुझे रोक सकता है रोक ले, किसी के बाप में दम नहीं है।